आगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे प्रार्थना है आप टेली का अधूरा ज्यान प्राप्त करना चाहते हैं या उसके विद्वान बनना चाहते हैं यदि आप अकाउंटेंट या विद्वान बनना चाहते हैं तो हमारा आपसे निवेदन है इस वीडियो सिरीज की सभी वीडियोस को एक एक करके क्रमानुसार ही देखें वीडियोज को क्रमा नुसार देखने के दो तरीके हैं पहला है हमारी वेबसाइट द्वारा और दूसरा हमारे यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट द्वारा टैली प्राइम की इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याए में हम आपको बताएंगे टैली प्राइम में स्टॉक आइटम्स बनाना और उन्हें स्टॉक ग्रुप्स के साथ देखना इसके पहले वाली वीडियोज में हमने आपको मास्टर्स के अंतरगत क्रमशह, लेजर्स, स्टॉक ग्रुप्स और यूनित बनाना उन्हें औल्टर करना साथ ही उन्हें डिलीट कैसे करते हैं ये बताया था स्टॉक आइटम्स के बारे में बताने से पहले एक निवेदन है आपको सिर्फ वीडियो देखने से लाब नहीं होगा यदि आप इस वीडियो का सही लाब लेना चाहते हैं तो जैसा आपको वीडियो में समझाया गया है ठीक उसी तरह दो तीन बार प्रैक्टिस जरूर करें तो चलिए सब सब पहले समझते हैं कि स्टॉक आइटम्स क्या है स्टॉक आइटम्स से तातपर उन वस्तों से हैं जिनका आप व्यापार करते हैं या निर्मान करते हैं या निर्मान के लिए कच्चे माल यानि Raw Material के रूप में उप्योग करते हैं हमने Manual Accounting की प्रसस में बताया था कि व्यापार में हमें किसी का भी अकाउंट यानि हिसाब किताब रखने के लिए उसका खाता यानि लेजर बनाना होता है ठीक उसी तरह हम जिन वस्तों का व्यापार करते हैं उनका भी हिसाब रखना होता है हिसाब रखने से ही हमें ये जानकारे मिल पाती है कि हमने कौन सा माल खरीदा कितना खरीदा, किस भाव में खरीदा, कितना भीचा, किस भाव में भीचा, कितना स्टॉक बचा है त्यादी और यही कारण है कि हमheen लेजर्स की तरह ही स्टॉक आईटम्स भी बनाते हैं आगे बढ़ने से पफेले एक महत्पून बात बता दें कि जिस तरह हमने आपको अब यहां नीचे दिखाई पड़ रहें, इन्वेंटरी मास्टर्स में स्टॉक आइटम को सिलेक्ट करें यह देखें, स्टॉक आइटम क्रियेशन स्क्रीन आ गई है नेम के आगे स्टॉक आइटम का नाम टाइप करें, जैसे हमने टाइप किया ओनीडा टीवी 20 इंचेज, एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ें अंडर में आप इस स्टॉक आइटम को जिस भी में ग्रूप या सब ग्रूप में रखना चाहते हैं उसका नाम लिस्ट आफ ग्रूप्स में से सिलेक्ट कर लें चुकि या आइटम ओनीडा टीवी ग्रूप के अंतर गता आता है इसलिए हम ओनीडा टीवी सिलेक्ट कर रही हैं एंटर प्रेस करके आगे बढ़ें यूनिट्स के आगे यूनिट्स की छोटी बिंडो आ रही है यूनिट्स की अगी हैं इन्टर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे ज़िए इस आइटम का कोई उपनीग बैलेंस है तो वो आपको लिखना होगा आएए पहले opening balance यानी opening stock को समझ लेते हैं माले जए कोई व्यवसाई manual accounting करता है और उसने financial year यानी वित्तिय वर्ष के बीच में या किसी वित्तिय वर्ष की समापती के बाद अगले वित्तिय वर्ष के प्रारंब से computer accounting प्रारंब कर दी तो manual accounting में उसके stock items के जो भी closing balance होंगे वे computer accounting के लिए opening balance हो जाएंगे उदारन के लिए कोई व्यापारी 31 March 2020 तक अपने यहाँ manual accounting करता था और उसके पास 31 March 2020 को अलग-अलग company के 50 TV stock में थे तो यह उसका closing stock कहलाएगा और अब उसने 1 April 2020 से अपने यहाँ computer accounting शुरू कर दी तो 31 March 2020 के manual accounting के stock items के जो भी closing balance होंगे जैसे कि यहाँ उसके पास 50 TV थे तो वो computer accounting के लिए opening balance हो जाएंगे और वे सभी balance उसे computer accounting शुरू करने के पहले stock items बनाते समय अपने यहाँ पर opening balance में लिखना होंगे हमारा कोई opening balance नहीं है पर समझने के लिए यहाँ हमने quantity में 10 टाइप कर दिया है एंटर प्रेस करें यहाँ हमें माल का जो भी खरीद भाव है वो टाइप करना होगा एंटर प्रेस करें देखे हमारे opening balance की total value आ गई है control और A की इसको प्रेस करके हम इसे screen को accept कर लेते हैं अब यदि आप चाहें तो दूसरे item का खाता भी इसी तरह खोल सकते हैं हम escape की कि सहायता से वापस gateway of tele पर आ गए हैं अभी हमने एक समय में एक यानि single stock item बनाना सीखा आई अब देखते हैं कि एक ही समय में एक से अधेक यानि multiple stock items कैसे बनाते हैं उसके लिए chart of accounts में जाना होगा जिसके लिए हम H key प्रेस कर रहे हैं अब यहां से inventory masters में stock items को select करें यहां से multi masters के लिए alter और H keys को प्रेस करें यह देखें list of multi masters आ रही है इसमें से multi create select करें multi stock item creation screen आ रही है यहां हम दो तरीके से stock items बना सकते हैं पहला यदि आप किसी एक stock group के अंतरगत stock items बनाना चाहते हैं तो उसके लिए पहले backspace key प्रेस करें ऐसा करते ही right side में list of groups आ जाएगी अब आपको under group में list of groups में से वो group select करना होगा जिसके अंतरगत आप stock items बनाना चाहते हैं हम यहां sub group LG TV के अंतरगत stock items बनाना चाहते हैं तो हम LG TV select कर रहे हैं enter करते हुए आगे बढ़े name of item में LG TV 20 inches टाइप कर रहे हैं यह enter press किया देखे under में LG TV लिखा आ रहा है क्योंकि हमने उपर under group में LG TV select किया था units में हम nos यानि numbers select कर रहे हैं वैसे तो हमारा कोई opening stock नहीं है फिर भी समझने के लिए हम opening quantity में 15 लिख रहे हैं enter press करेंगे अब यहां पर उसका purchase rate डाल कर enter press करते हुए आगे बढ़ेंगे देखे amount में stock items का पूरा मुल्य आ गया है enter press करते हुए आगे बढ़ें हम LG TV 30 inches का एक stock item और बना लेते हैं और इसे तरह आप चाहें तो उपर चुने हुए group में और भी stock items बना सकते हैं हम control और A keys की साहता से इसे accept कर लेते हैं अब देखते हैं multiple stock items बनाने का दूसरा तरीका इसमें हम एक ही बार में अलग-अलग groups के अंतरगत stock items बना सकते हैं उसके लिए हम alter और H keys को press कर रहे हैं यहां से multi create select करें यहां under group में all items select करना होगा जोकी already selected है हम enter press करके आगे बढ़ रहे हैं name of item में item का नाम लिखें हम type कर रहे हैं onida tv 30 inches enter press करें अब यहां आपको list of groups में से item से संबंधित group का नाम select करना होगा हमने select किया onida tv group select करने के बाद अब unit select करना होगी अब यादी कोई opening balance है तो वो डालते हुए आगे बढ़ें हम एक stock item samsung tv 20 inches का और बना लेते हैं यहां samsung tv subgroup select करेंगे enter press करेंगे चलिए अब और आगे बढ़ते हैं यहां हमने stock item में dell laptop model triple one type किया enter press किया अब यहां पर एक दिक्कत है कि हम जिस group में यह stock item बनाना चाहते हैं वो group हमने बनाया ही नहीं है ऐसे स्थिति में जैसा कि हमने आपको पहले बताया था आप alter और c keys को press करके भी group या subgroup बना सकते हैं हम alter और c press कर रहे हैं दिखें यह stock group creation window आ गई है जैसा कि हमने आपको stock group create करने वाली वीडियो में बताया था उसी तरह आप यहां group बना सकते हैं हम यहां पर dell laptop के नाम से subgroup बना रहे हैं और यहां under में हम laptop जो की हमारा main group है उसको select कर रहे हैं अब unit select कर लें और enter press करें कई बार ऐसा भी होता है कि हमने name of item में किसी item का नाम type कर लिया और आगे बढ़ गए फिर हमने लगा कि हमें यह stock item नहीं बनाना है ऐसी स्थीती में backspace key press करके name of item पर आ जाएं और delete key से item का नाम delete कर दें और उसके जगह पर कोई अन्य stock item बनाना हो तो वो बना लें हमने कुछ और stock items और उनके stock groups अपनी जरूरत के हिसाब से बना लिये हैं अब control और A की इससे इस window को accept कर लेते हैं चलिए अब आपको यह बताते हैं कि इसके पहले वाली वीडियो में हमने जो stock groups बनाए थे और इस वीडियो में जो stock items बनाए हैं उन्हें एक साथ कैसे देख सकते हैं यह देखे अभी हम chart of accounts पर हैं और यहीं से हम आगे गए थे chart of accounts के नीचे list of stock items लिखा हुआ दिखाई पढ़ रहा है अब यहाँ ध्यान से देखे हमने जो primary यानि मुख्य groups बनाए थे वो दिखाई पढ़ रहे हैं उसके बाद उन primary groups में हमने जो subgroups बनाए थे वो दिखाई पढ़ रहे हैं और उन subgroups के अंतरगर जो stock items बनाए थे वो दिखाई पढ़ रहे हैं यदि आपको इस list में किसी group, subgroup या stock item में कहीं कोई गलती दिखती है तो उसे ठीक करने यानि alter करने के लिए उस पर जाकर enter press करें समझने के लिए हम इस stock item पर enter press कर रहे हैं यह देखे ऐसा करते ही stock item alteration window आ गई है आप यदि कुछ change करना चाहें जैसे नाम, group, unit, opening balance तो यहां से कर सकते हैं बस एक बात का ध्यान रखें, जिन stock items में आपने transactions कर लिए होंगे उनकी units change नहीं कर सकते stock items को अल्टक कैसी करते हैं यह हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे अब यह हम skip की किसायता से पहले वाली window पर चलते हैं यहां हम F5 की press कर रहे हैं देखें अब stock items बनाते समय हमने जो भी details दी थी वो यहां पर दिखाई पड़ रही हैं यहां से यदि आप कुछ भी alteration करना चाहें तो कर सकते हैं हम फिर से F5 की press कर रहे हैं आपको एक बार फिर याद दिला दें यदि आप tally में कहीं भी कुछ भी काम कर रहे हैं और उस दौरान यदि आप कोई नया master बनाना चाहते हैं तो उसके लिए अभी हमने जो options समझे वे go to में भी मिलते हैं इस वीडियो में हमने single stock item और multiple stock items बनाना बताया अगली वीडियो में हम इने alter और delete कैसे करते हैं यह बताएंगे और उसके बाद वाली वीडियो में आपको बताएंगे कि purchase voucher और sales voucher क्या हैं और उनमें transactions कैसे record किये जाते हैं